हेलो डियर स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के organic chemistry का टॉपिक Haloalkanes. अभी एग्जाम टाइम चल रहा है, सो आप सभी का revision चल रहा होगा। सो ये वीडियो आपके revision में बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है। इस one shot में ही हम पूरा haloalkane फटाफट से रिवाइज करने वाले हैं। सो let's start. तो देखिए haloalkane क्या होते हैं, तो नाम से पता चल रहा है कि एल्केन, एल्केन के एक हाइड्रोजन को अगर हेलोजन के थ्रू रिप्लेस कर दिया जाए तो ये बनता है Haloalkanes, ठीक है। और एक्स यहाँ पर क्या हो सकता है, एक्स में भी F C L B R and I, ठीक है। अब इसका क्लासिफिकेशन है, haloalkane के क्लासिफिकेशन में पहला जो क्लासिफिकेशन है उसमें इसको 1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री में क्लासिफाइड किया गया है। 1 डिग्री haloalkane क्या होता है, जिसमें कि हेलोजन उस कार्बन से जुड़ा हुआ हो जो आगे फर्दर 1 कार्बन से जुड़ा हुआ हो, 1 डिग्री कहलाता है। 2 डिग्री क्या होगा, जिसमें हेलोजन से जो जुड़ा हुआ कार्बन है वो आगे 2 अदर कार्बन से जुड़ा हुआ हो तो 2 डिग्री, और अगर ये कार्बन अदर 3 कार्बन से जुड़ जाए तो इसे 3 डिग्री haloalkane कहते हैं। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन में एलाइलिक हैलाइड्स। एलाइलिक हैलाइड क्या होता है भाई, अगर हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ हो वो एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड हो और ये S P three hybridised carbon आगे S P two hybridised carbon से जुड़ा हुआ हो तो इसे हम कहते हैं एलाइलिक हैलाइड। जैसे कि ये सिंपल एग्जांपल हो गया और एक एग्जांपल ये हो गया। देखिए इसमें जिस ये जो हेलोजन है जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो है एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड, लेकिन ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड आगे जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो है एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड। तो ऐसे कंपाउंड को हम कहते हैं allylic halide. Next benzylic halide. Benzylic halide में क्या होगा कि जिस कार्बन से हेलोजन जुड़ा हुआ है वो आगे किसी बेंजीन ग्रुप से जुड़ा हुआ रहेगा, तो इसे हम कहते हैं बेंजाइलिक हैलाइड। अब देखिए बेंजाइलिक हैलाइड और एराइल हैलाइड में क्या डिफरेंस है, इसमें हेलोजन डायरेक्ट बेंजीन या किसी एरिल ग्रुप से जुड़ा हुआ हो तो वो एराइलिक हैलाइड कहलाएगा, और बेंजाइलिक में जो हेलोजन है वो पहले किसी कार्बन से जुड़ा हुआ होगा फिर वो आगे किसी बेंजीन रिंग से जुड़ा हुआ होगा, तो ये इन दोनों में डिफरेंस हो गया। फिर है एक विनाइल हैलाइड। विनाइल हैलाइड क्या होता है भाई, विनाइल हैलाइड में जो हेलोजन है वो किसी S P two hybridised carbon से जुड़ा हुआ हो, किसी S P two hybridised carbon से जुड़ा हुआ हो तो ऐसा कंपाउंड क्या कहलाएगा, विनाइल हैलाइड कहलाएगा, ठीक है। अब देखिए भी हेलोजन यहाँ पे भी क्या है, S P two hybridised carbon से जुड़ा हुआ है, लेकिन ये तो पूरी बेंजीन रिंग है, इसलिए हम इसे क्या कह रहे हैं, एराइल हैलाइड, मतलब एरोमेटिक कंपाउंड है, लेकिन यहाँ पर ये एरोमेटिक कंपाउंड नहीं है, इसलिए हम इसे क्या कह रहे हैं, विनाइल हैलाइड कह रहे हैं। नेक्स्ट देखिए टॉपिक है प्रिपरेशन कि हेल जो आपका एल्केन है, जो हेलो हैलाइड्स है आपके, उनका प्रिपरेशन किन किन मेथड से किया जा सकता है। सो जो फर्स्ट है वो हम करेंगे प्रिपरेशन इसको अल्कोहल से। तो अल्कोहल से प्रिपेयर करने के लिए सबसे फर्स्ट मेथड है, इसकी रिएक्शन करवाई जाती है H X plus Z N C L two के साथ में, यानी कि hydro, hydrogen halide plus Z N C L two के साथ में। तो यहाँ से क्या होगा, इसका ओ एच और इसका ये एच निकल जाएगा एच टू के फॉर्म में, और ये एक्स जा करके एल्केन से जुड़ जाएगा तो बन जाएगा एल्किल हैलाइड, ठीक है। यहाँ पर ये जो Z N C L two है ये एक डीहाइड्रेटिंग एजेंट के जैसे काम करता है, सो जो एच टू को यहाँ से निकाल देगा, ठीक है। तो यहाँ से बन गया haloalkane. सेकंड जो मेथड है उसमें रेड फॉस्फोरस की रिएक्शन करवाई जाती है एक्स टू के प्रेजेंस, एक्स टू की रिएक्शन रेड फॉस्फोरस के प्रेजेंस में होती है, तो ये बनेगा आर एक्स, लेकिन इस मेथड से और एक्स में भी यहाँ पर B R two and X two होगा, ठीक है। सो क्या बन जाएगा आर बी आर या फिर आर आई, ठीक है। नेक्स्ट रिएक्शन में देखिए अल्कोहल की रिएक्शन करवाई जाती है पी सी एल फाइव के साथ, और पी सी एल फाइव के साथ क्या होगा, P C L five P O C L three के फॉर्म में निकल जाता है, यानी कि दो सी एल देता है और एक ऑक्सीजन लेकर के जाता है, ठीक है। तो दो सी एल देगा, सो इसके दो कंपाउंड अपन लेंगे तो ये भी दो आर सी एल बन जाता है और पी ओ सी एल थ्री और एच सी एल अलग हो जाता है, मतलब ये एक हाइड्रोजन इसके सी एल को लेकर के अलग हो जाता है और एक सी एल एल्किल ग्रुप के साथ जुड़ गया, ठीक है। नेक्स्ट मेथड देखिए, नेक्स्ट मेथड में अल्कोहल की रिएक्शन करवाई जाती है S O C L two के साथ में, और ये रिएक्शन क्या कहलाती है, ये रिएक्शन कहलाती है डार्जन रिएक्शन, ठीक है। क्या कहलाती है डार्जन रिएक्शन। बेस्ट मेथड है प्रिपरेशन का, और S O C L two के साथ में जैसे रिएक्शन होगी तो ये एल्किल हैलाइड का फॉर्मेशन होगा। बेस्ट मेथड क्यों है, क्योंकि इसमें साथ में जो साइड प्रोडक्ट है वो एस ओ टू और एच सी एल बन रहे हैं, ये दोनों ही गैसेस फॉर्म में होते हैं, इसलिए ये इवोपरेट हो जाते हैं यहाँ से। जो हमें जो कंपाउंड मिलता है वो प्योर प्योर कंपाउंड मिलता है अच्छी क्वांटिटी में। सो ये बेस्ट मेथड होता है एल्किल हैलाइड के प्रिपरेशन में। नेक्स्ट मेथड है अल्कोहल से एन ए बी आर के साथ में reaction H two S O four की प्रेजेंस में, एसिडिक मीडियम में एन ए बी आर के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो ये यहाँ से एन ए ओ एच निकल जाता है और ये बी आर जाकर के एल्किल हैलाइड से जुड़ जाएगा, ठीक है। साइड प्रोडक्ट के फॉर्म में ये बाद में एन ए बी आर जो है H two S O four के साथ में रिएक्शन करके इस तरीके के साइड प्रोडक्ट बना लेता है, लेकिन मेन अपना एल्किल हैलाइड का फॉर्मेशन, ठीक है। तो ये तो था preparation from alcohol. Next preparation method क्या है, एल्कीन के साथ रिएक्शन है एच एक्स। तो एच एक्स के साथ में आपको पता है कि यहाँ पर मार्कोनिकोव रूल फॉलो होगा। मार्कोनिकोव रूल क्या कहता है कि हाइड्रोजन जहाँ पर पहले से ज़्यादा होते हैं वहीं हाइड्रोजन जा करके और अटैक करता है, कि हाइड्रोजन वहीं जुड़ता है। सो हाइड्रोजन किससे जुड़ेगा, सी एच टू से, और बचा हुआ जो एक्स है वो इस कार्बन से जुड़ जाएगा। पाई बॉन्ड टूटेगा, दो सिग्मा बॉन्ड बनेंगे और हमारा बन गया टू डिग्री एल्किल हैलाइड, ठीक है। और अगर यही सेम रिएक्शन और किसी परोक्साइड की प्रेजेंस में करवा दी जाए, ठीक है, तो जो एडिशन होगा वो एंटी मार्कोनिकोव एडिशन हो जाएगा और इस बार प्रोडक्ट जो बनेगा वो वन डिग्री हैलाइड का फॉर्मेशन होगा। ये इन दोनों में डिफरेंस है, आपको देखना होगा कि यहाँ पर किसकी प्रेजेंस है। अगर यहाँ पर परोक्साइड की प्रेजेंस दे दी गई है तो आपको वन डिग्री बनाना है, अगर परोक्साइड नहीं है तो आपको टू डिग्री प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करना है, ठीक है। इसी तरीके से देखिए नेक्स्ट रिएक्शन में test for unsaturation. Unsaturation test क्या होता है भाई, ब्रोमीन वाटर के साथ में रिएक्शन करवाई जाती है और ब्रोमीन वाटर यहाँ इस डबल बॉन्ड के साथ में रिएक्शन करके और यहाँ पर एडिशन रिएक्शन कर देगी। तो दो ब्रोमीन है, दोनों पाई बॉन्ड टूटेंगे, दो सिग्मा बॉन्ड बनेंगे और दोनों बी आर बी आर यहाँ पर जुड़ जाते हैं। ये ब्रोमीन वाटर कलरलेस हो जाता है और ये अनसैचुरेशन का टेस्ट कहलाता है, ठीक है। तो ये तो थे एल्कीन के थ्रू और haloalkane का फॉर्मेशन। नेक्स्ट जो मेथड है हेलोजिनेशन, यानी एल्केन से, एल्केन से हम haloalkane का फॉर्मेशन कर रहे हैं किसके through, plus C L two के साथ में हमने उसकी रिएक्शन कराई है, लेकिन लाइट के प्रेजेंस में। देखिए भाई, लाइट के प्रेजेंस दिखाते ही आपको पता है कि रिएक्शन किसके थ्रू होती है, तो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के थ्रू होती है। अब यहाँ पे भी मेन प्रोडक्ट क्या बनेगा, two degree, two degree major बनेगा। रीज़न क्या है, टू डिग्री जो फ्री रेडिकल होता है वो मोर स्टेबल बनता है, इसलिए टू डिग्री प्रोडक्ट भी क्या बनेगा, मेजर बनेगा। कुछ अमाउंट में वन डिग्री का प्रोडक्ट का भी फॉर्मेशन होता है, ठीक है। नेक्स्ट है प्रिपरेशन ऑफ Haloarenes, अभी देखो हमने पढ़ा haloalkane, haloalkane और Haloarene में क्या डिफरेंस है। तो हेलो जो एरीन्स हैं उसमें जो हेलोजन है वो किसी एरोमेटिक कंपाउंड के थ्रू जुड़े रहते हैं, तो उसे हम क्या कह देते हैं, Haloarene कह देते हैं। प्रिपरेशन में सबसे फर्स्ट जो प्रिपरेशन मेथड, बेंजीन की रिएक्शन करवाई जाती है H C L plus O two के साथ में, कॉपर ऑक्साइड और 250 डिग्री सेंटीग्रेड। तो कौन सी रिएक्शन हो रही है, तो बेंजीन आपको पता है कि इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देता है और यहाँ पर हेलोजन किसी एक पोजीशन पर जाकर के यहाँ से जुड़ जाएगा, ठीक है, और बन गया हमारा Haloarene, ठीक है। एक और मेथड में यहाँ पर हम जैसे एच सी एल के साथ रिएक्शन करा रहे हैं, दूसरे मेथड में क्या है, एक्स टू लिया, X two F E X three के प्रेजेंस में, और ये रिएक्शन डार्क में होती है और इससे भी हमें क्या बनेगा, Haloarene का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। ये फर्स्ट मेथड था। सेकंड मेथड देखिए, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपाउंड है ये, और इससे जो है वो दो नेम रिएक्शन पढ़ते हैं अपन, एक सैंडमेयर रिएक्शन और दूसरी है गाटरमान रिएक्शन, ठीक है। दोनों से ही क्या होगा, Haloarene का फॉर्मेशन होगा, लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या है, तो डिफरेंस क्या है भाई इसमें कि सैंडमेयर रिएक्शन में हम क्यूप्रस हैलाइड का यूज़ करते हैं, यानी कि सी you x, तो यहाँ पर कॉपर क्या हो गया अभी प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है, ठीक है। सेम वो एच एक्स लेना है, यहाँ पर भी देखो एच एक्स लिया है, लेकिन गाटरमान रिएक्शन में हम, अ, कॉपर को कॉपर पाउडर के फॉर्म में यूज़ करते हैं, ठीक है। दोनों में ही कंपाउंड सेम मिलता है, बस डिफरेंस यही है कि यहाँ पर हम सी you x ले रहे हैं और यहाँ पर हम कॉपर पाउडर का यूज़ ले रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा haloalkane का फॉर्मेशन हो गया। नेक्स्ट मेथड देखिए, फिनोल से हम कर रहे हैं Haloarene का फॉर्मेशन। तो इसके लिए हम रिएक्शन करा रहे हैं पी एक्स फाइव से और S O C L two, same हम ऊपर अभी पढ़ के आए हैं रिएक्शन Haloarenes में, Haloalkane में पढ़ के आए हैं, तो पी सी एल फाइव के साथ में हमने रिएक्शन कराई थी तो प्रोडक्ट बन गया था हमारा। और इसी तरीके से S O C L two जो कि डार्जन रिएक्शन हमने करवाई थी, सेम वही रिएक्शन होगी और Haloarenes का फॉर्मेशन हो जाए। मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बाद में हम स्टडी करने वाले हैं इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़। तो फिजिकल प्रॉपर्टी में हम सबसे पहले स्टडी करेंगे इसका बॉइलिंग पॉइंट। सो देखिए बॉइलिंग पॉइंट जो है वो मॉलिक्यूलर मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, या हम कह सकते हैं कि मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा तो उसका सरफेस एरिया बढ़ेगा, या फिर हम कह सकते हैं कि नंबर ऑफ कार्बन एटम, अगर नंबर ऑफ कार्बन एटम बढ़ेंगे तो सरफेस एरिया बढ़ेगा, मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा, तो बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ेगा। लेकिन ब्रांचिंग के बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। अगर ब्रांचिंग बढ़ेगी तो बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। एग्जाम्पल के लिए एक अगर हम लेते हैं butane, number of carbon atom चार है, और अगर हम नंबर ऑफ कार्बन एटम को इस तरीके से ब्रांचिंग के फॉर्म में लें, ठीक है, तो इनमें बॉइलिंग पॉइंट किसका ज़्यादा होगा, तो एन ब्यूटेन का ज़्यादा होगा। उसके बाद बॉइलिंग पॉइंट का अगर ऑर्डर देखें तो बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर में सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट किसका होगा, तो बॉइलिंग पॉइंट होगा आर आई का ज़्यादा, ठीक है। आर आई का ज़्यादा क्यों होगा, क्योंकि देखो मॉलिक्यूलर मास किसका ज़्यादा है, आयोडीन का, ऊपर से नीचे जाते हैं मोलर मास बढ़ेगा, सो मोलर मास बढ़ेगा तो बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ेगा, सो इनका बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर ये रहता है। उसके बाद देखिए मेल्टिंग पॉइंट, अगर हम मेल्टिंग पॉइंट की बात करते हैं एरोमेटिक जो haloalkanes हमने पढ़ा, Haloarenes, उसमें पैरा आइसोमर्स का मेल्टिंग पॉइंट ऑर्थो और पैरा की बजाय ज़्यादा होता है because of इसकी सिमेट्री की वजह से, ठीक है। इसकी सिमेट्री की वजह से इनमें बॉन्डिंग क्या होती है, ज़्यादा होती है, और बॉन्डिंग अगर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी तो उसको दूर दूर करने के लिए हमें उतनी ही टेम्परेचर की जरूरत पड़ेगी और बॉइलिंग या मेल्टिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। सेकंड जो फिजिकल प्रॉपर्टी है वो है डेंसिटी। डेंसिटी क्या होती है अभी, डेंसिटी is equal to होता है मास अपॉन वॉल्यूम।
अगर मास बढ़ेगा तो डेंसिटी भी क्या होगी, बढ़ेगी, ठीक है। तो यही बताया जा रहा है कि increase with increase in number of carbon atom, जैसे जैसे नंबर ऑफ कार्बन एटम बढ़ेंगे मास बढ़ेगा और मास, मास बढ़ेगा तो डेंसिटी भी बढ़ेगी। Halogen atoms and atomic mass of the halogen atom, ठीक है। हेलोजन एटम का भी अगर एटॉमिक मास बढ़ेगा तो डेंसिटी बढ़ेगी, ठीक है। उसके बाद है सॉल्युबिलिटी। तो सॉल्युबिलिटी के लिए देखो भाई haloalkanes या Haloarenes है जो कि, अ, क्या है, पोलर कंपाउंड। आपको पता है कि पोलरिटी आएगी इस बॉन्ड में। अब पोलर कंपाउंड होने की वजह से ये सोल्यूबल होने चाहिए, है ना, वाटर में सोल्यूबल होने चाहिए, लेकिन ये वाटर में इनसॉल्यूबल होते हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि ये वाटर के साथ में हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं कर पाते हैं, ठीक है। Can not form under hydrogen bond with water molecule, hence they are insoluble in water and soluble in organic. जब वाटर में सॉल्वेंट नहीं है, सॉल्यूबल नहीं है, तो किसमें सॉल्यूबल होंगे, किसी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट फिल्केनस्टाइन रिएक्शन। तो फिल्केनस्टाइन रिएक्शन भी इसको बनाने की ही एक प्रोसेस है, ठीक है। इसकी नेम रिएक्शन है एल्किल हैलाइड में। तो फिल्केनस्टाइन रिएक्शन क्या है, इस रिएक्शन में एल्किल हैलाइड की रिएक्शन एन ए आई के साथ में करवाई जाती है। ये फिक्स है, एन ए आई के साथ इसकी रिएक्शन होती है ड्राई एसीटोन की प्रेजेंस में, ठीक है। और ये यहाँ से हेलोजन का एक्सचेंज हो जाता है, ठीक है। हेलोजन एक्सचेंज जैसे हमने ले रखा है आर सी एल या आर एफ, ठीक है। तो ये इसको आयोडीन उस हेलोजन को रिप्लेस करके आर आई को का फॉर्मेशन करती है, यानी कि ये जो आयोडो एल्केन है उसका फॉर्मेशन यहाँ पर होता है फिल्केनस्टाइन रिएक्शन में। इसे हम हेलोजन एक्सचेंज रिएक्शन भी कहते हैं। एक हेलोजन एक्सचेंज रिएक्शन में है स्वार्ट रिएक्शन। स्वार्ट रिएक्शन क्या है भाई, फिर से वही एल्किल हैलाइड लेना है, लेकिन इसमें इस बार हेलोजन क्या है, यहाँ पर एफ के अलावा जितने भी हेलोजन है वो हो सकते हैं। अब इस हेलोजन को हमें रिप्लेस करना है फ्लो-, अ, फ्लोरीन से, ठीक है। सो क्या बनेगा प्रोडक्ट में, आर एफ, ठीक है। रिएजेंट क्या ले रहे हैं, A G F, H G F, C O F या एस बी एफ। तो इन रिएजेंट के प्रेजेंस में आर एक्स से आर एफ का फॉर्मेशन होता है और ये रिएक्शन कहलाती है स्वार्ट रिएक्शन। नेक्स्ट है इसकी chemical properties. So chemical properties में आप सभी को पता है कि जो एल्किल हैलाइड है वो मोस्टली कौन सी रिएक्शन देते हैं, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, जिसको अपन डिटेल से पढ़ेंगे। लेकिन उसके अलावा ये कुछ और रिएक्शंस है, जैसे कि एलिमिनेशन रिएक्शन है। सो एलिमिनेशन रिएक्शन में एल्किल हैलाइड हमने लिया है और अल्कोहलिक के ओ एच की प्रेजेंस दी है, ठीक है। अल्कोहलिक के ओ एच के प्रेजेंस में यहाँ से पहले कार्बन का हाइड्रोजन और इसका ये सी एल निकल के एच सी एल निकल जाएगा और एल्कीन का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। साइड प्रोडक्ट के फॉर्म में के सी एल वगैरह बन जाते हैं, ठीक है। अब है अकॉर्डिंग टू सेटजेफ रूल। अब अगर देखो भाई इस वाले में तो अपने पास में कोई चॉइस नहीं थी, सिर्फ पास वाले कार्बन पर एक ही हाइड्रोजन था, ठीक है, एक ही चॉइस थी। लेकिन अगर हमारे पास इस तरीके की कोई चॉइस आ जाती है कि जिस कार्बन, जिस कार्बन से हेलोजन जुड़ा हुआ है उसके दोनों तरफ कार्बन हो और उनसे कार्बन से लगे हुए हाइड्रोजन निकलने की पॉसिबिलिटी है, तो कौन सा हाइड्रोजन निकलेगा, या हम कह सकते हैं कि कौन सा एल्कीन का फॉर्मेशन होगा, उसके डिटर्मिनेशन के लिए यूज़ करते हैं हम सेटजेफ रूल। और सेटजेफ कहता है कि उस एल्कीन का फॉर्मेशन होता है जो कि मोर सब्सटीट्यूटेड होती है, ठीक है। मोर सब्सटीट्यूटेड का क्या मतलब है कि अगर मैं हाइड्रोजन यहाँ से रिमूव करूँ तो एल्कीन ऐसे बनेगा, वन वन ब्यूटीन बनेगा और ये जो कार्बन है इससे कोई अदर सब्सटीट्यूएंट नहीं जुड़े हुए हैं। और एक कंडीशन है कि मैं हाइड्रोजन को यहाँ से रिमूव करूँ, अगर मैं यहाँ से रिमूव करूँगी तो ये एल्कीन बनेगा टू ब्यूटीन, और टू ब्यूटीन में ये कार्बन और ये कार्बन दोनों ही क्या है, सब्सटीट्यूटेड है। That means कि एक एक कार्बन या एक एक मेथिल ग्रुप से जुड़ा हुआ है। सो, यहाँ पर हम उस हाइड्रोजन को रिमूव करेंगे जिससे मोर सब्सटीट्यूटेड एल्कीन का फॉर्मेशन होता है, और ये हमें बताया सेटजेफ ने। तो देखिए यहाँ पर जो दो प्रोडक्ट बने हुए हैं, मतलब दो जो पॉसिबिलिटी है उसमें 80% जो बना है वो बना है टू ब्यूटीन, और जो 20% बना है वो बनेगा वन ब्यूटीन, ठीक है। अब इसके बाद में एक इंपॉर्टेंट चीज़ और कि यहाँ पर देखिए भाई थोड़ा सा डिफरेंस कि एक तो होता है अल्कोहलिक केओच और एक होता है एक्वस केओच। तो जो अल्कोहलिक केओच है वो हमेशा एलिमिनेशन रिएक्शन देगा, ठीक है। एल्किल हैलाइड से एल्कीन का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। लेकिन अगर हम अल्कोहल एक्वस केओच यूज़ कर रहे हैं तो एक्वस केओच अल्कोहल का फॉर्मेशन करता है। That means कि ये इसके बी आर को यानी कि हेलोजन को रिप्लेस करके उसकी जगह ओ एच ग्रुप जोड़ देता है, ठीक है। तो ओ एच ग्रुप जुड़ेगा तो यहाँ से ये रिएक्शन कहलाएगी सब्सटीट्यूशन रिएक्शन। तो आपको ध्यान रखना है, अगर एक्वस के ओ एच दिया जाता है तो आपको सब्सटीट्यूशन करना है, और अगर अल्कोहलिक के ओ एच दिया जाता है तो आपको एलिमिनेशन करना है, और दोनों के डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोडक्ट बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट फिर रिएक्शन विद मेटल। तो मेटल के साथ में रिएक्शन करवाएंगे एल्किल हैलाइड की, तो जैसे कि हम करवा रहे हैं मैग्नीशियम के साथ में रिएक्शन, तो मैग्नीशियम के साथ में रिएक्शन से और ड्राई ईथर की प्रेजेंस में मैग्नीशियम का इंसर्शन होगा और ये बनता है Grignard reagent. For example alkyl halide लिया, मैग्नीशियम से ड्राई ईथर की प्रेजेंस में रिएक्शन हुई और ये हमारा बन गया C H three M G C L, that means कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। तो ये जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बन रहा है ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपाउंड होता है, हाईली रिएक्टिव होता है और ये रिएक्ट कर जाता है किसी भी सोर्स ऑफ प्रोटॉन से, किसी भी प्रोटॉन देने वाले सोर्स से, और उससे रिएक्शन करके आर, सॉरी, हाइड्रोकार्बन्स यानी कि एल्केन का फॉर्मेशन कर जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट रिएक्शन है वुर्ट्ज़ रिएक्शन। देखिए एक्चुअली ये तीनों कंपेयर करके पढ़ेंगे हम तीनों रिएक्शन को, Wurtz reaction, Fittig reaction and Wurtz Fittig reaction, ठीक है। तीनों में ही एल्केन का फॉर्मेशन हो रहा है। डिफरेंस क्या है तीनों में, देखिए आर एक्स और आर एक्स, यानी कि दोनों में ही हम रिएक्शन करा रहे हैं haloalkane से, सोडियम के प्रेजेंस, सोडियम के साथ में रिएक्शन हो रही है ड्राई ईथर के प्रेजेंस में, तो यहाँ से एन एक्स निकल जाएगा और ये एल्केन एल्केन आपस में जुड़ गया, ठीक है। तो हायर एल्केन का फॉर्मेशन हो गया। फिर है फिटिग रिएक्शन। फिटिग रिएक्शन में क्या होता है, हम इस बार haloalkane ही लेकर के Haloarenes ले रहे हैं, तो दो Haloarenes के बीच की रिएक्शन है वही सोडियम के साथ में ड्राई ईथर के प्रेजेंस में, और दोनों जो एरिल ग्रुप है वो आपस में जुड़ करके बाईफेनिल का फॉर्मेशन करते हैं। अब देखिए दोनों के मिक्सचर को हमने लिया है Wurtz Fittig reaction, that means कि एक तो हमने haloalkane ले लिया और एक हेलो एरीन ले लिया और सोडियम के प्रेजेंस में जो रिएक्शन हुई तो ये एक एल्केन और एक एरिल ग्रुप जुड़ करके इस तरीके से एल्केन का फॉर्मेशन करता है। तो ये है तीनों रिएक्शन।
नेक्स्ट टॉपिक है resonance in haloarenes. Haloarenes में रेजोनेंस, तो आपको पता है कि जो हेलो ग्रुप है उसके पास में लोन पेयर रहते हैं, तो लोन पेयर रेजोनेंस में जाएंगे तो हेलोजन पर आ जाएगा positive charge and benzene ring पर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज, ठीक है। तो ये लोन पेयर से इस तरीके से रेजोनेंस शो कर रहे हैं। रेजोनेंस कौन से कौन से पोजीशन पर आता है, तो ऑर्थो एंड पैरा पर, तो दोनों ऑर्थो पोजीशन पर एंड पैरा पोजीशन पर रेजोनेंस के थ्रू इस तरीके की रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाती है, ठीक है। अब इस रेजोनेंस की वजह से ये जो हेलोजन और ये जो एल्किल ग्रुप का जो कार्बन है, एरिल ग्रुप का जो कार्बन है, उनके बीच में डबल बॉन्ड के करेक्टराइजेशन आ जाते हैं। इसलिए अगर आपसे पूछा जाए कि आर एक्स और एल्किल जो हेलाइड्स है या एरिल हेलाइड्स है, तो उन दोनों में से किसके बीच का बॉन्ड स्ट्रॉन्ग है, तो आपका आंसर होना चाहिए एरिल हेलाइड, ठीक है, because of resonance. Next topic है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, जो कि एल्किल हेलाइड की या एरिल हेलाइड की हम कह सकते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन होती है। तो इस रिएक्शन में आ, कोई भी न्यूक्लियोफाइल आकर के और इस हेलोजन को क्या कर देता है, फिर रिप्लेस कर देता है, ठीक है। न्यूक्लियोफाइल इसको रिप्लेस करेगा, खुद इसकी जगह जुड़ जाएगा और ये जो हेलोजन पहले से जुड़ा हुआ है ये निकल जाएगा एक्स माइनस के फॉर्म में। अब ये जो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है ये टू टाइप्स की है, ठीक है, S N one and S N two. तो हम इसको कंपेयर करते हुए पढ़ेंगे। तो एस एन वन रिएक्शन में देखिए, एस एन वन रिएक्शन में एरिल हेलाइड की रिएक्शन स्टेप फर्स्ट में जो हेलोजन है वो निकल जाता है और बनता है कार्बोकेटाइन, ठीक है। जो एस एन वन रिएक्शन है वो टू स्टेप में कंप्लीट होती है, जबकि एस एन टू रिएक्शन एक ही स्टेप में हो जाती है। एस एन वन रिएक्शन में जो आर डी स्टेप होता है, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, उसमें एक मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट कर रहा है और वो है एरिल हेलाइड, ठीक है। एरिल हेलाइड फर्स्ट स्टेप में हेलोजन को निकाल करके कार्बोकेटाइन का फॉर्मेशन करता है और सेकंड स्टेप में जो कि स्लो होता है, जो न्यूक्लियोफाइल है वो जाकर के कार्बोकेटाइन पर अटैक करेगा और यहाँ पर प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर लेगा, ठीक है। सो इसमें इंटरमीडिएट क्या बन रहा है, कार्बोकेटाइन। और आपको सभी को पता है कि कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी का ऑर्डर होता है three degree is more stable than two degree and two degree is more stable than one degree. So यहाँ पर एस एन वन के लिए एल्किल हेलाइड की रिएक्टिविटी का ऑर्डर भी यही हो जाता है थ्री टू वन, ठीक है। फिर हम चलते हैं एस एन टू पर। एस एन टू रिएक्शन एक स्टेप में कंप्लीट होती है, इसमें कोई इंटरमीडिएट नहीं बनता है, लेकिन इसमें एक ट्रांजिशन स्टेट बनती है और ये जो ट्रांजिशन स्टेट है ये इस तरीके से ट्रांजिशन स्टेट बन रही है और ट्रांजिशन स्टेट एक स्टेप में बनते हुए इसमें प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, जब न्यूक्लियोफाइल उसी एक स्टेप में उस पर रिएक्ट कर रहा है तो सी एल वहाँ से निकल नहीं रहा है। सो यहाँ पर क्या होता है, स्टेरिक हिंड्रेंस काम करता है और यहाँ पर इसलिए इसकी रिएक्टिविटी का ऑर्डर हो जाएगा one degree is two then two degree and then three three degree, ठीक है। ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि वन डिग्री पर इजीली अटैक होगा क्योंकि स्टेरिक हिंड्रेंस कम है, ठीक है। उसके बाद टू डिग्री पर और उसके बाद होगा थ्री डिग्री पर, ठीक है। अब इसमें मेन डिफरेंस क्या है कि यहाँ पर इंटरमीडिएट बन रहा है, यहाँ इंटरमीडिएट नहीं बन करके ट्रांजिशन स्टेट बन रही है। इसकी रिएक्टिविटी का ऑर्डर ऑर्डर थ्री टू वन है, इसकी रिएक्टिविटी का वन टू थ्री होगा। और उसके अलावा ये जो रिएक्शन होती है एस एन वन, वो पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में कंप्लीट होती है, जबकि इसमें पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट नहीं लिया जाता है, ठीक है। यहाँ पर रेसमिक मिक्सचर का फॉर्मेशन होता है। अब रेसमिक मिक्सचर क्या होता है, रेसमिक मिक्सचर का मतलब है कि यहाँ पर टू टाइप्स के प्रोडक्ट बनते हैं, जो कि एक लीवो रोटेटरी, दूसरा डेक्स्ट्रो रोटेटरी, यानी एक क्लॉकवाइज रोटेशन वाला, दूसरा एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन वाला होता है। सो टू टाइप के प्रोडक्ट बनते हैं, क्योंकि यहाँ पर इंटरमीडिएट जब कार्बोकेटाइन बनता है तो वो एक S P two hybridise carbon है, सो उसकी ज्योमेट्री ट्राइगोनल प्लेन रहेगी। सो आने वाला न्यूक्लियोफाइल फाइल जो है वो ऊपर और नीचे दोनों तरफ से अटैक करके टू टाइप्स के प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करेगा और जिनकी अमाउंट रहती है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट। सो इसे हम कहते हैं रेसमिक मिक्सचर, ठीक है। जबकि एस एन वन रिएक्शन में ऐसा नहीं होगा, S one, S N one में कंप्लीटली इन्वर्जन वाला प्रोडक्ट बनेगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। उसके बाद में <clears throat> इसमें जो न्यूक्लियोफाइल होता है वो बैक बैक साइड से अटैक करता है, सो एक ही टाइप का प्रोडक्ट इसमें बनता है। अब देखिए आगे एग्जाम्पल्स, are x की रिएक्शन हम सभी इन सभी के साथ में करवाएंगे और ये सभी प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो रहा है। तो फटाफट से देख लेते हैं इनको कि आर एक्स की रिएक्शन जब एन ए एच के साथ में करवाई जाती है, एक्वस एन ए एच के साथ में, तो वही देखो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो रही है बेस के प्रेजेंस में, बेस का ओ एच माइनस न्यूक्लियोफाइल इसको एक्स को रिप्लेस कर रहा है, सो क्या बनेगा R O H plus K X, ठीक है। सेकंड रिएक्शन में और एल्को सोडियम एल्कोक्साइड की रिएक्शन करवा रहे हैं एल्किल हैलाइड से, तो एन ए एक्स निकल जाएगा और क्या बन रहा है ईथर का फॉर्मेशन, और ये रिएक्शन कहलाती है विलियमसन सिंथेसिस रिएक्शन, ठीक है। ईथर का फॉर्मेशन हो रहा है सोडियम एल्कोक्साइड की रिएक्शन प्लस आर एक्स के साथ में। अगली रिएक्शन में आर एक्स की रिएक्शन करा रहे हैं के सी एन के साथ में, तो बन रहा है आर सी एन, यानी कि ये के और ये एक्स यहाँ से निकल गया, ठीक है, और एल्किल साइनाइड का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। सेम देखो अगली रिएक्शन में ए जी सी एन के साथ में रिएक्शन कर रहे हैं, अब निकलना तो ए जी एक्स इस तरीके से चाहिए था, यहाँ पर भी साइनाइड बनना चाहिए था, लेकिन इन दोनों में मेन डिफरेंस ये होता है कि पहली रिएक्शन में साइनाइड बन रहा है, दूसरे में बन रहा है आइसोसाइनाइड। बहुत बार पूछ लिया जाता है कि ऐसा क्यों हुआ, तो रीज़न क्या है कि भाई के सी एन में जो बॉन्डिंग है वो आयनिक बॉन्डिंग है, तो जैसे ही आप इसको इसके साथ रिएक्ट कराएंगे आयनिक बॉन्डिंग टूट जाएगी और जो कार्बन है वो फ्री हो जाएगा। अब जो साइनाइड आयन है, आपने कोऑर्डिनेशन Chemistry में पढ़ा है कि एक एम्फीडेंटेट लिगेंड है, यानी कि इसमें दाता समूह है दो होते हैं, ठीक है, डोनर एटम कितने हैं, दो है, सो दोनों बॉन्ड बना सकते हैं, लेकिन एक टाइम में कोई एक ही डोनर एटम बॉन्ड बनाता है। सो अभी इसके साथ में साइनाइड ने बॉन्ड, कार्बन ने बॉन्ड बना रखा है, जब आयनिक बॉन्ड में फ्री हो गया, सो कार्बन फ्री हो गया, सो ये एल्किल ग्रुप के साथ में फिर से बॉन्डिंग कर लेगा। लेकिन एल्किल जो साइनाइड है इसमें क्या होता है कि इनके बीच में कोवलेंट बॉन्डिंग होती है, इसलिए वो जल्दी से ब्रेक नहीं होती है। जब आप इसके साथ रिएक्शन कराओगे तो यहाँ कार्बन फ्री नहीं है, सो नाइट्रोजन इसके साथ पहले बॉन्डिंग कर लेगा, ठीक है, और आर के साथ में नाइट्रोजन बॉन्ड बना लेगा और ए जी एक्स का फॉर्मेशन हो जाएगा, इसलिए इसमें प्रोडक्ट बनता है एल्किल आइसोसाइनाइड। नेक्स्ट रिएक्शन में देखिए आर एक्स की रिएक्शन हम करवा रहे हैं के एन ओ टू और ए जी एन ओ टू के साथ में, सेम ही रिएक्शन यहाँ पे भी फॉलो होगा, सेम ही रीजन। सो इसमें बनेगा R N O N O, ठीक है, और इसमें बन रहा है आर एन ओ टू, ठीक है, नाइट्रो ग्रुप अटैच हो रहा है यहाँ से और यहाँ पर ऑक्सीजन जो है वो आर से अटैच हो रहा है। साइड प्रोडक्ट वही के एक्स और ए जी एक्स निकल जाएंगे। अमोनिया के साथ अगर एल्किल हैलाइड की रिएक्शन करवाई जाती है तो अमोनिया का हाइड्रोजन निकलेगा और इसका एक्स तो एच एक्स निकल जाएगा और आर एन एच टू यानी कि प्राइमरी एमीन का फॉर्मेशन होगा। और अगर आर सी ओ ए जी यानी कि सिल्वर एसिटेट के साथ में इसकी रिएक्शन करवाई जाती है तो ए जी एक्स निकल जाएगा और जो बचा हुआ ग्रुप है वो आर के साथ में जुड़ करके और ये करा एस्टर का फॉर्मेशन, ठीक है, ए जी एक्स साइड प्रोडक्ट के फॉर्म में निकल गया। तो यहाँ पर इसका एक्सप्लेनेशन दिया गया है कि के सी एन के साथ और ए जी सी एन के साथ में डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट जो है वो यहाँ पर क्यों फॉर्म होते हैं, उसका रीज़न यहाँ पे दिया गया है कि के सी एन जो बॉन्ड है वो मेनली क्या होता है भाई, आयनिक बॉन्ड होता है, जबकि ए जी सी एन का बॉन्ड जो होता है वो कोवेलेंट बॉन्ड होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, अभी हमने न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन देखी, अब ये है इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन और आपको पता है कि जो एरोमेटिक कंपाउंड है वो ये वाली रिएक्शन देते हैं। तो इस रिएक्शन में और हेलोजन पर इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होगा और जो यहाँ पर जो हेलोजन जुड़ा हुआ है यहाँ पर वो इसकी एरोमेटिक रिंग की रिएक्टिविटी को और इंक्रीज़ कर देगा, क्योंकि अभी हमने इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर देखी थी, उसमें हमने देखा था कि बिकॉज ऑफ रेजोनेंस इस एरोमेटिक रिंग पर positive sorry negative charge create हो रहा है, सो आने वाला इलेक्ट्रोफाइल रिंग पर इजीली अटैक कर पाएगा और इसकी रिएक्टिविटी को इंक्रीज़ कर देगा। सो फर्स्ट रिएक्शन हम देखते हैं X two plus F E X के साथ में रिएक्शन, तो हेलोजनेशन रिएक्शन कहलाती है। हेलोजन का अटैचमेंट होगा कौन कौन से पोजीशन पर होगा, ऑर्थो या पैरा पर, क्योंकि बिकॉज ऑफ रेजोनेंस ऑर्थो और पैरा पर नेगेटिव चार्ज आया था, इसलिए एक बार ऑर्थो पर एक बार पैरा पर दो टाइप के प्रोडक्ट्स में बन जाएंगे। नेक्स्ट रिएक्शन नाइट्रेशन, नाइट्रेशन को नाइट्रेशन का मिक्सचर होता है concentrated H N O three plus concentrated H two S O four और इलेक्ट्रोफाइल होता है यहाँ पर एन ओ टू, ठीक है। सो नाइट्रो एक बार पैरा पर एक बार ऑर्थो पर जुड़ गया। अब यह है सल्फोनिफिकेशन, तो इसमें concentrated H two S O four लेते हैं और यहाँ पर एडिशन होता है एस ओ थ्री एच, तो सल्फोनिक एसिड का फॉर्मेशन यहाँ पर हो जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट रिएक्शन में है C H three C L और anhydrous L C L three के साथ में, ये दोनों ही रिएक्शन क्या कहलाती है अभी, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन, जिसमें पहली है एल्काइलेशन, दूसरी है एसाइलेशन। एल्काइलेशन में एल्किल ग्रुप जुड़ेगा एक बार पैरा पर, दूसरी बार ऑर्थो पर, और एसाइलेशन में एसिल ग्रुप जुड़ेगा पैरा पर एंड ऑर्थो पर, ठीक है। और यहाँ पर पैरा जो प्रोडक्ट होता है वो मेजर प्रोडक्ट के फॉर्म में बनता है। सो ये था आपका haloalkane and Haloarenes, ठीक है, इसका quick revision. So thank you for watching this video.